नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ, जन्म कुंडली में यदि सूर्य ग्रहण बन रहा हो तो इसके उपाय क्या कर सकते हैं। दोस्तों, जन्म पत्रिका में ग्रहण योग मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं। एक होता है जब सूर्य के साथ राहु आ जाता है, तब सूर्य का ग्रहण योग बनता है, और दूसरा होता है चंद्र ग्रहण। आज हम बात कर रहे हैं सूर्य ग्रहण के बारे में। यदि कुंडली में राहु लगन में बैठा हो और सूर्य कहीं भी बैठा हो कुंडली में, तब उसे ग्रहण योग कहा जाता है। ऐसा कहा जाता है कि सूर्य के पीड़ित होने से pitardosh भी बनता है। सूर्य ग्रहण कुंडली के किसी भी भाव, खाने या घर में हो, वह उस भाव के फल को खराब कर देता है। ऐसे में उपाय करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। तो आइए आपको बताता हूँ इसके बारे में और जानकारी। lalkitab के अनुसार सूर्य का राहु के साथ किसी भी प्रकार से संबंध है तो इसे सूर्य ग्रहण माना जाएगा। यदि लगन में राहु बैठा है तो सूर्य कहीं भी हो उसे ग्रहण होगा। lalkitab के अनुसार शुक्र और बुध एक ही जगह है कुंडली में, तो वह सूर्य और उनके साथ राहु है तो सूर्य ग्रहण होगा। lalkitab के अनुसार जब किसी कुंडली में शुक्र, बुध या राहु इकट्ठे बैठे हों, दूसरे पांचवें और नौवें या बारहवें भाव में हो, तो जातक pitardosh से पीड़ित माना जाता है। मतलब ये है कि जब ये ग्रह आपस में इकट्ठे बैठे होंगे तब सूर्य ग्रहण होगा। सूर्य के साथ राहु केतु के आने जाने पर ग्रहण माना जाएगा। सूर्य ग्रहण के नुकसान क्या होते हैं आपको बताता हूँ। सूर्य ग्रहण से व्यक्ति कभी भी जीवन में स्टेबल नहीं हो पाता। उसकी हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती हैं और आत्मविश्वास में कमी हो जाती है। इसके साथ पिता से सुख भी नहीं मिलता और राज या सरकार की ओर से दंड भी मिल जाता है।
सूर्य जब ग्रहण योग में होता है, तब शरीर में अकड़न, मुँह में थूक बना रहता है। इसके साथ व्यक्ति को लकवा मार जाने की भी संभावना रहती है। यदि घर पर या घर के आसपास लाल गाय या भूरी भैंस हो तो वह खो जाती है या मर जाती है। यदि सूर्य और शनि एक ही भाव में हो तो घर की स्त्री को कष्ट रहता है। यदि सूर्य और मंगल साथ हों और चंद्र और केतु भी साथ हों तो पुत्र, मामा, पिता को कष्ट होता है। ग्रह कल है, असफलता, विवाह में देरी, संतान में देरी, संतान से पीड़ा, ये सभी सूर्य ग्रहण के प्रभाव होते हैं। तो मित्रों, अभी आपको उपाय बताने जा रहा हूँ। जिस भी व्यक्ति की कुंडली में ऐसा योग बन रहा हो, उसको गुड़ और तांबे का दान करना चाहिए और गेहूँ का भी दान करना चाहिए। पति पत्नी में से किसी एक को गुड़ से परहेज करना चाहिए। छः पानी वाले नारियल लेकर अपने सर से वार कर जल में प्रवाह करने चाहिए। ये आप छः रविवार कर सकते हैं। कभी भी मुफ़्त की चीज़ ना लें और अंधे व्यक्ति की सहायता करनी चाहिए। इसके साथ माँ का आशीर्वाद लेते रहें और प्रतिदिन हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए। अपने आचरण को, यानी कि अपने कैरेक्टर को अच्छा रखें, मांस मदिरा से दूर रहें। यदि आपके पड़ोस में या घर में कोई पीपल का पेड़ है तो उसे पानी दें, लेकिन इस पेड़ को बड़ा होने से पहले इसको कहीं और जगह पर जाकर लगा दें, लेकिन इसको काटना बिल्कुल नहीं है। अगला उपाय है, सूर्य केतु की युति होने पर सूर्य ग्रहण के समय जब भी सूर्य ग्रहण पड़ता हो, उस समय तिल, नींबू, पका केला बहते पानी में बहाएँ या मंदिर में दान दें।
परिवार के सभी सदस्यों से सिक्के के रूप में कुछ कुछ पैसे इकट्ठा करें और किसी दिन पूरे पैसे वो मंदिर में जाकर दान कर आएँ। ये आपको किसी भी महीने में एक बार करना चाहिए। और जब भी ग्रहण हो तो ग्रहण के बाद कुछ चीज़ों का दान करना चाहिए जो मैंने आपको बताई हैं, जैसे कि गेहूँ हो गया, गुड़ हो गया, पका केला हो गया, इसको मंदिर में दान करना चाहिए ग्रहण के बाद। तो मित्रों, जानकारी अच्छी लगी हो वीडियो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद मित्रों।